पूरी दुनिया में ओशो के नाम से चर्चित आध्यात्मिक गुरु आचार्य रजनीश के भाई स्वामी शैलेंद्र सरस्वती का जबलपुर नगर आगमन हुआ, जहां के ओशो आश्रम अमृत धाम पर उन्होंने मध्यप्रदेश सरकार की जमकर तारीफ की। जी दरअसल मेडिकल की हिंदी भाषा में पढ़ाई करने वाले पाठ्यक्रम की शुरुआत करने वाला देश का पहला राज्य मध्यप्रदेश बन गया है। इसको लेकर स्वामी शैलेन्द्र सरस्वती ने केंद्र और प्रदेश सरकार के द्वारा उठाए गए इस कदम का स्वागत करते हुए तारीफ भी की।
आज के युग में तो अनुवाद करना बहुत ही सरल है, क्योंकि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई इतनी चमत्कारी हो गई है कि हम बड़ी आसानी से गूगल ट्रांसलेट के द्वारा किसी भी अंग्रेज़ी के अथवा किसी भी भाषा के मैटर को हिंदी में अथवा किसी अन्य भाषा में ट्रांसलेट कर सकते हैं। तो मैं इसका बहुत पक्षधर हूँ कि हर प्रांतीय भाषा में टेक्निकल नॉलेज उपलब्ध होना चाहिए। तो न केवल मेडिकल नॉलेज, अन्य सारी टेक्निकल नॉलेज भी हर क्षेत्र की भाषा में होना चाहिए। क्योंकि मरीजों से जब हम बात करते हैं तो वो तो स्थानीय भाषा में करते हैं, बड़ी मुश्किल होती है। जो लोग केवल अंग्रेजी में सीख कर आए हैं और अंग्रेजी कॉन्वेंट की स्कूल की शिक्षा प्राप्त किए हैं, जब वो प्रैक्टिकल लाइफ में आते हैं, अस्पताल में काम करने जाते हैं, वहाँ मरीज़ तो लोकल भाषा बोल रहा है, कोई बुंदेलखंडी भाषा बोलेगा, कोई छत्तीसगढ़ी बोलेगा, कोई रवैया भाषा बोलेगा, कोई बिहार की भाषा बोलेगा, भोजपुरी। बहुत कन्फ्यूज़न क्रिएट होता है, डॉक्टर समझ ही नहीं पाते कि मरीज कह क्या रहा है, तो वो एक्सप्रेशन बदल जाते हैं। तो हर टेक्निकल नॉलेज, विशेषकर मेडिकल की शिक्षा स्थानीय भाषा में निश्चित रूप से होनी ही चाहिए। मैं इसका पूर्ण पक्षधर हूँ। मैं इस सरकार के इस कदम को बहुत महत्वपूर्ण कदम मानता हूँ। सारी दुनिया में देखें, मैं जर्मनी जाता हूँ, वहाँ के डॉक्टरों से मिलता हूँ, किसी को अंग्रेजी नहीं आती, वो जर्मनी भाषा में पढ़े हैं। जर्मनी कितना बड़ा देश है, हमारे देश के एक प्रांत से भी छोटा है। जापान में जापानी भाषा में पढ़ाई जाती है। हर देश अपनी भाषा पे गर्व करता है। फ्रांस की सारी पढ़ाई लिखाई फ्रेंच भाषा में होती है फ्रांस में। तो हमें अपनी भाषा पे गर्व होना चाहिए और चूँकि हमें उसी का उपयोग करना है अपने दैनंदिन जीवन में, इसलिए हमारी पढ़ाई लिखाई भी उसी में होनी चाहिए। मैं सरकार के इस कदम की सराहना करता हूँ।
दोस्तों News Track Live के वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस पाने के लिए इस बेल आइकॉन को प्रेस करें।